Hi guys, welcome back to another video. I hope आप सब अच्छे हो। आज के वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए एक बहुत ही बढ़िया detail comparison between the all new Guerrilla 450 and the Himalayan 450। दोनों ही Royal Enfield की 450 सीसी की काफी बढ़िया बाइक्स हैं, बट दिक्कत ये है अब समझ नहीं आ रहा कि कौन सी बाइक लेनी चाहिए, Himalayan 450 या फिर guerrilla 450। सो इसीलिए आज हम आपके लिए लेकर आए कंप्लीट डिटेल्ड Comparison, ताकि आपको एक प्रॉपर आइडिया मिल जाए कि कौन सी बाइक आपके लिए बेटर है। सो इस वीडियो को आप एंड तक देखना। बाकी इनकेस अगर आपको कोई डाउट वगैरह रह जाता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मेन प्राइस से। Guerrilla 450 की अगर हम बात करें तो इसका एक्स शोरूम प्राइस स्टार्ट हो जाता है अराउंड 2.39 लाख से एंड जाता है अराउंड 2.54 लाख तक, डिपेंडिंग अपॉन आप इसमें कौन सा वेरिएंट ले रहे हो। बेसिकली इसमें आपको तीन वेरिएंट्स मिल जाते हैं, base, mid and top. Mid and top variant में कोई डिफरेंस नहीं है, जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में ही बताया था, सिर्फ कलर का डिफरेंस है, बट बेस एंड मिड में आपको डिफरेंस मिल जाता है। बेसिकली बेस वेरिएंट में आपको सेमी डिजिटल मीटर मिलता है एंड मिड वेरिएंट में आपको सेम टॉप वेरिएंट वाली ही टीएफटी डिस्प्ले मिलती है। जो आप वीडियो में देख रहे हो ये इसका टॉप वेरिएंट है, जिसका कि एक्स शोरूम प्राइस है 2.54 लाख। अब Himalayan 450 की अगर हम बात करें तो इसका एक्स शोरूम प्राइस स्टार्ट हो जाता है अराउंड 2.85 लाख से एंड जाता है अराउंड 2.98 लाख तक। इसमें आपको स्टैंडर्ड एक ही वेरिएंट मिलता है, बट इसमें आपको 5 डिफरेंट कलर्स मिल जाते हैं जिनके अकॉर्डिंग आपको प्राइस डिफरेंस मिल जाता है। जो आप वीडियो में देख रहे हो ये इसका सबसे लो प्राइस काजा ब्राउन कलर है, जिसका कि एक्स शोरूम प्राइस है 2.85 लाख। रफली आपको दोनों बाइक्स के बीच में 44,000 का डिफरेंस देखने को मिल जाता है अगर हम टॉप वेरिएंट्स को कंपेयर करें, बट अगर हम बेस वेरिएंट की अगर बात करें तब आपको रफली 46,000 का डिफरेंस मिलता है। इंजन आपको दोनों ही बाइक्स में सेम मिलते हैं। 452 सीसी का liquid cooled single cylinder engine आपको मिल जाता है। performance भी दोनों बाइक्स की लगभग सेम है। 40.02 पीएस की मैक्सिमम पावर मिल जाती है एट 8000 आरपीएम एंड अराउंड 40 एनएम की मैक्सिमम टॉर्क मिल जाती है एट 5500 आरपीएम। दोनों ही बाइक्स में आपको 6 स्पीड का गियर बॉक्स मिल जाता है। एग्जॉस्ट भी दोनों बाइक्स का लगभग सेम है, बट जो साउंड क्वालिटी है उसमें थोड़ी सी ट्यूनिंग की गई है, ऐसा Royal Enfield का कहना है। तो एक बार वो भी चेक कर लेते हैं। पहले हम Himalayan 450 की चेक करेंगे एंड फिर उसके बाद हम Guerrilla 450 की चेक करेंगे। आपको किसकी बेटर लगी मुझे आप कमेंट करके जरूर बताना। पर असली सिंह मुझे ज़्यादा डिफरेंस नहीं लगा, लगभग सेम है। अब design एंड लुक्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको एक अच्छा खासा डिफरेंस देखने को मिल जाता है दोनों ही बाइक्स के बीच में। Himalayan 450 की अगर हम बात करें तो इसमें आपको एक स्पोर्टी एडवेंचर टूरर design देखने को मिलता है। In short it feels like a mammoth. वहीं अगर हम Guerrilla 450 की अगर बात करें तो इसमें आपको एक new retro roadster style design देखने को मिल जाता है with compact body work. So style, looks and design wise आपको दोनों ही बाइक्स में अच्छा खासा डिफरेंस देखने को मिल जाता है, बट इनमें कुछ कंपोनेंट्स ऐसे हैं जो आपको बिल्कुल सेम मिलते हैं, कुछ ऐसे हैं जो कि आपको कंप्लीटली डिफरेंट मिलती हैं। लाइक अगर हम फ्रंट प्रोफाइल की ही अगर बात करें तो दोनों ही बाइक्स में आपको सेम वाइट एलईडी सेटअप देखने को मिल जाता है विद एलईडी इंडिकेटर्स। Himalayan में आपको एक टिंटेड विंड स्क्रीन भी मिल जाती है, बट इफ यू वांट आप गुरिल्ला में भी लगवा सकते हो। नीचे की तरफ चलें तो नीचे आपको दोनों ही बाइक्स में डिफरेंट व्हील्स मिलते हैं। Himalayan 450 में आपको स्पोक व्हील्स मिल जाते हैं with tube tyres, yes tube tyres. Front में आपको 90 बाई 90 R21 का टायर मिलता है एंड रियर में आपको 140 बाई 80 R17 का टायर मिलता है। वहीं guerrilla 450 की अगर हम बात करें तो इसमें आपको बढ़िया अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं विद ट्यूबलेस टायर्स। फ्रंट में आपको 120 बाई 70 R17 का टायर मिलता है एंड रियर में आपको 160 बाई 60 R17 का टायर मिलता है। सो guerrilla 450 में आपको ट्यूबलेस टायर्स मिल जाते हैं एंड Himalayan 450 में आपको ट्यूब टायर्स मिलते हैं। इन्हीं के साथ अगर हम ब्रेकिंग सिस्टम की भी अगर बात करें तो Himalayan 450 में आपको फ्रंट में 320 mm की डिस्क ब्रेक मिलती है एंड रियर में 270 mm की डिस्क ब्रेक मिलती है। वहीं guerrilla 450 में आपको फ्रंट में 310 mm की डिस्क ब्रेक मिलती है एंड रियर में सेम Himalayan जितनी ही 270 mm की डिस्क ब्रेक मिलती है। ड्यूल चैनल एबीएस आपको दोनों ही बाइक्स में मिल जाता है, बट Himalayan 450 में आपको स्विचेबल का भी ऑप्शन मिल जाता है जो कि आपको guerrilla 450 में नहीं मिलता। नेक्स्ट सस्पेंशन सेटअप की अगर हम बात करें तो दोनों ही बाइक्स में आपको रियर में same linkage type monoshock setup मिलता है, बट फ्रंट में आपको डिफरेंट सेटअप मिलता है। Himalayan 450 में आपको फ्रंट में शोवा के अपसाइड डाउन फॉक्स मिल जाते हैं एंड guerrilla 450 में आपको शोवा के टेलीस्कोपिक फॉक्स मिलते हैं फ्रंट में। तो रियर सेटअप आपको लगभग सेम मिलता है, फ्रंट में आपको डिफरेंट सेटअप मिलता है। बट इसके अलावा अगर हम ट्रैवल की अगर बात करें तो दोनों ही बाइक्स में आपको डिफरेंट ट्रैवल मिल जाता है। Himalayan 450 में फ्रंट एंड रियर दोनों ही जगह आपको 200 mm का ट्रैवल मिलता है, जबकि guerrilla 450 में आपको फ्रंट में 140 mm का ट्रैवल मिलता है एंड रियर में 150 mm का ट्रैवल मिलता है। ये वाला डिफरेंस मेन साइज की वजह से है। बाकी रियर प्रोफाइल आप देख सकते हो, दोनों ही बाइक्स में आपको अलग अलग रियर प्रोफाइल मिल जाती है, बट जो सेटअप है दोनों ही बाइक्स का सेम है। इंडिकेटर्स की फॉर्म में आपको टेललाइट मिल जाती है, integrated indicators. Next fuel tank and बाकी डायमेंशंस वगैरह की अगर हम बात करें तो guerrilla 450 में आपको 11 लीटर्स का फ्यूल टैंक मिलता है, 169 mm की आपको इसमें ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है एंड अराउंड 780 mm की आपको इसमें सीट हाइट मिलती है। वहीं Himalayan 450 की अगर हम बात करें तो इसमें आपको काफी बड़ा 17 लीटर्स का फ्यूल टैंक मिल जाता है, 230 mm की आपको इसमें ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है एंड 825 mm की आपको इसमें स्टैंडर्ड सीट मिल जाती है, जिसको कि आप 845 mm तक एडजस्ट कर सकते हो। एक इसमें आपको 805 mm की लो सीट भी मिलती है, जिसको कि आप 825 mm तक एडजस्ट कर सकते हो। बाकी इसमें आपको 196 केजी का कर्व वेट मिल जाता है, जो कि अराउंड 11 केजी ज्यादा है guerrilla 450 से, बिकॉज इसमें आपको 185 केजी का कर्व वेट मिलता है। सीटिंग कंफर्ट दोनों ही बाइक्स में बढ़िया है राइडर के अकॉर्डिंग तो, बट पीलियन के लिए Himalayan 450 में ज्यादा बेटर कंफर्ट मिल जाता है अगर आपको लॉन्ग टूरिंग वगैरह करनी है। अदरवाइज guerrilla 450 में भी ठीक ठाक कंफर्ट है अगर आपको ज्यादा टूरिंग वगैरह नहीं करनी। राइडिंग पोस्चर दोनों ही बाइक्स का डिफरेंट है। Himalayan 450 में आपको थोड़ा सा वाइड रिलैक्स हैंडल बार मिलता है, जबकि guerrilla 450 में आपको थोड़े से narrow sporty type handle bars मिलते हैं। स्विच गेट दोनों ही बाइक्स में लगभग सेम है। इवन जो मीटर कंसोल है दोनों ही बाइक्स में आपको सेम मिलता है। बढ़िया 4 इंच की आपको राउंड शेप टीएफटी डिस्प्ले मिल जाती है with phone connectivity, full map navigation and media controls वगैरह। बट अगर आप guerrilla 450 का बेस वेरिएंट लेते हो तो उसमें आपको मीटियोर जैसा डिजिटल एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है।
सो ये भी एक डिफरेंस है दोनों ही बाइक्स के बीच में अगर आप बेस वेरिएंट ले रहे हो। ओवरऑल अगर हम बात करें तो दोनों ही बाइक्स बढ़िया हैं अपने प्राइस के अकॉर्डिंग, बट फिर वही दिक्कत आती है कि कौन सी बाइक लेनी चाहिए। इसका सिंपल सा एक ही सोल्यूशन है, अगर तो आपको करनी है एक्सट्रीम लॉन्ग टूरिंग वगैरह देन आपके लिए Himalayan 450 बेस्ट है, बट डेली कम्यूटिंग वगैरह में आपको इसमें दिक्कत आ सकती है, उसके लिए आपके लिए बेस्ट है guerrilla 450। इसमें आप आराम से राइड वगैरह कर सकते हो, ट्रैफिक वगैरह में कोई दिक्कत नहीं आपको आने वाली, बिकॉज Himalayan 450 में आपको थोड़ी बहुत दिक्कत आ सकती है। अगर आपकी हाइट भी छोटी है तब भी आपको उसमें दिक्कत आएगी। तो सिटी राइड वगैरह के लिए तो बेस्ट है Guerrilla 450। बट व्हाट इफ अगर मुझे एक ऐसी बाइक चाहिए जिसमें मैं डेली राइड भी कर सकूं एंड थोड़ी बहुत लॉन्ग टूरिंग भी कर सकूं, तब मैं कौन सी बाइक लूं? Then also I would say आपके लिए बेस्ट है guerrilla 450। सबसे पहले इसमें आपको कोई भी हाइट का इशू नहीं आने वाला। दूसरी बात, इसमें आप थोड़ी बहुत लॉन्ग टूरिंग भी कर सकते हो, बट उसके लिए आई वुड सजेस्ट आपको इसमें थोड़ी बहुत एसेसरीज लगवानी पड़ेंगी तभी आप कर पाओगे। एंड दैट टू बेटर रहेगा कि आप Royal Enfield से ही लगवाओ, इसके साथ आपको काफ़ी एसेसरीज के ऑप्शन मिल जाते हैं। सो अगर आपको लॉन्ग टूरिंग वगैरह भी करनी है इस बाइक पे, आप एसेसरीज लगवाओ एंड आराम से इसमें लॉन्ग टूरिंग वगैरह भी कर सकते हो थोड़ी बहुत। प्राइस के अकॉर्डिंग बढ़िया है, बेस्ट वही सेम आपको Himalayan 450 वाली आपको इसमें पावर मिल जाती है। बाकी आप बताओ आपको दोनों में से कौन सी बेस्ट लगी, कौन सी बाइक आप लेने वाले हो, मुझे आप कमेंट करके जरूर बताना। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को subscribe करना प्लीज मत भूलना, आप लोग भूल जाते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then stay tuned, stay safe.